आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel online exams taiyari पर। दोस्तों अगर आप हमारे YouTube channel पर नहीं है तो आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथ में जो बेल आइकन बनता है उसे प्रेस करने के बाद जो ऑल का ऑप्शन बनता है उसे सेलेक्ट जरूर कीजिएगा, जिससे कि जो भी मैं नया वीडियो लेके आऊँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके और आप ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त कर सकें। आज हम इस वीडियो में दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के लिए जीके का प्रैक्टिस सेट पहला देखेंगे और इसे सोल्व करेंगे। दोस्तों इस वीडियो में हमने सभी विषयों के प्रश्न हल करेंगे। यह सभी क्वेश्चन आपकी आने वाली दिल्ली पुलिस की एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। अकबर का जन्म कब हुआ था? तो दोस्तों कब हुआ था? दोस्तों इस वीडियो में प्रत्येक क्वेश्चन के लिए पाँच सेकंड का टाइम दूंगा, जिसमें आपको कमेंट के माध्यम से इसके आंसर देने हैं। तो दोस्तों कब हुआ था इसका जन्म? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, यानी कि सभी ऑप्शन इसमें समान है। तो अकबर का जन्म 15 अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को हुआ था। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों कौन थे? ए ऑप्शन है जाकिर हुसैन, बी ऑप्शन है अहमद अली खां, सी ऑप्शन है बदरुद्दीन तैयबजी और डी ऑप्शन है सर सैयद अहमद खां। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, यानी कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष जो कि बदरुद्दीन तैयबजी थे। अगला क्वेश्चन है, लोहा स्तंभ को किसके द्वारा बनाया गया था? तो दोस्तों किसके द्वारा बनवाया गया था? ए ऑप्शन है चंद्रगुप्त प्रथम, बी ऑप्शन है समुद्रगुप्त, सी ऑप्शन है चंद्रगुप्त द्वितीय और डी ऑप्शन है कुमार गुप्त। दोस्तों क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, यानी कि लोहा स्तंभ को चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा बनवाया गया था। अगला क्वेश्चन है, संविधान के भाग नौ में किसका वर्णन है? तो दोस्तों किसका वर्णन है? ए ऑप्शन है पंचायत, बी ऑप्शन है निर्वाचन, सी ऑप्शन है राजभाषा और डी ऑप्शन है आपात उपबंध। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि संविधान के भाग नौ में पंचायत का वर्णन है। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत की पहली औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई थी? दोस्तों कब की गई थी? दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर? ए ऑप्शन है चौदह सौ छियासी, बी ऑप्शन है उन्नीस सौ छियालीस, सी ऑप्शन है उन्नीस सौ सैंतालीस और डी ऑप्शन है उन्नीस सौ अड़तालीस। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन, यानी कि स्वतंत्र भारत की पहली औद्योगिक नीति की घोषणा उन्नीस सौ अड़तालीस में की गई थी। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा अपने यार दोस्तों और मित्रों के पास से शेयर जरूर कीजिएगा, जिससे कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रोत्साहन मिल सके और मैं आपके लिए अच्छे से अच्छे वीडियो अपलोड करने का प्रयास कर सकूं। अगला क्वेश्चन है, सबसे अधिक विषैली मछली कौन सी है? दोस्तों कौन सी है विषैली मछली? ए ऑप्शन है स्टार फिश, बी ऑप्शन है कैट फिश, सी ऑप्शन है स्टोन फिश और डी ऑप्शन है डॉग फिश। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर?
इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, यानी कि सबसे अधिक विषैली मछली है वह है स्टोन फिश। अगला क्वेश्चन है, नेपोलियन के पिता का क्या नाम था? तो दोस्तों क्या नाम था नेपोलियन के पिता का? ए ऑप्शन है जेनिथ, बी ऑप्शन है चार्ल्स प्रथम, सी ऑप्शन है जेम्स द्वितीय और डी ऑप्शन है कार्लो बोनापार्ट। तो दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन, यानी कि नेपोलियन के पिता का नाम कार्लो बोनापार्ट था। अगला क्वेश्चन है, उस पहले गवर्नर जनरल का नाम बताइए जिन पर महाभियोग चलाया गया था। दोस्तों किस पर चलाया गया था? ए ऑप्शन है वॉरेन हेस्टिंग्स, बी ऑप्शन है लॉर्ड रिपन, सी ऑप्शन है लॉर्ड लिटन और डी ऑप्शन है लॉर्ड डैलहौजी। दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन है, यानी कि वॉरेन हेस्टिंग्स पहले गवर्नर जनरल थे जिन पर महाभियोग चलाया गया था। अगला क्वेश्चन है, मूल कर्तव्यों का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो दोस्तों किस अनुच्छेद में है? ए ऑप्शन है बारह से पैंतीस, बी ऑप्शन है छत्तीस से इक्यावन, सी ऑप्शन है इक्यावन क में और डी ऑप्शन है बावन से एक सौ इक्यावन में। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन है, यानी कि मूल कर्तव्यों का वर्णन संविधान के अनुच्छेद इक्यावन क में है। अगला क्वेश्चन है, झूम खेती के लिए प्रचलित राज्य कौन है? तो दोस्तों कौन सा रहा प्रचलित राज्य? ए ऑप्शन है त्रिपुरा, बी ऑप्शन है मिजोरम, सी ऑप्शन है मणिपुर और डी ऑप्शन है नागालैंड। दोस्तों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन, यानी कि झूम की खेती के लिए प्रचलित राज्य नागालैंड है। दोस्तों नागालैंड की कैपिटल है कोहिमा। अगला क्वेश्चन है, कनाडा का राष्ट्रीय खेल क्या है? दोस्तों क्या है इसका राष्ट्रीय खेल? ए ऑप्शन है गोल्फ, बी ऑप्शन है आइस हॉकी, सी ऑप्शन है फुटबॉल और डी ऑप्शन है रग्बी। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, यानी कि कनाडा का राष्ट्रीय खेल आइस हॉकी है। अगला क्वेश्चन है, धोलावीरा भारत के किस राज्य में स्थित है? दोस्तों किस राज्य में स्थित है? ए ऑप्शन है गुजरात, बी ऑप्शन है राजस्थान, सी ऑप्शन है आंध्र प्रदेश और डी ऑप्शन है तमिलनाडु। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि धोलावीरा भारत के गुजरात राज्य में स्थित है और दोस्तों गुजरात की राजधानी गांधीनगर है। अगला क्वेश्चन है, अशोक चक्र पाने वाली प्रथम महिला कौन है? तो दोस्तों कौन है प्रथम महिला? ए ऑप्शन है अमृता कौर, बी ऑप्शन है नीरजा भनोट, सी ऑप्शन है सुभा लक्ष्मी और डी ऑप्शन है ज्योति आर्य। तो दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन है, यानी कि अशोक चक्र पाने वाली प्रथम महिला है वह नीरजा भनोट है। अगला क्वेश्चन है, ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाला पहला मुस्लिम शासक कौन था? तो दोस्तों कौन था पहला मुस्लिम शासक? ए ऑप्शन है मोहम्मद गोरी, बी ऑप्शन है फिरोज शाह तुगलक, सी ऑप्शन है जैनुल अब्दानी और डी ऑप्शन है औरंगजेब। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, यानी कि ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाला पहला मुस्लिम शासक फिरोज शाह तुगलक था। अगला क्वेश्चन है, झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों कौन थे झंडा समिति के अध्यक्ष? ए ऑप्शन है एस के मुखर्जी, बी ऑप्शन है जे बी कृपलानी और सी ऑप्शन है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और डी ऑप्शन है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर?
इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, यानी कि झंडा समिति के अध्यक्ष जेबी कृपलानी थे। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? दोस्तों कौन थे पहले अध्यक्ष? ए ऑप्शन है Womesh Chandra Banerjee, B option है ए ओ ह्यूम, सी ऑप्शन है सुभाष चंद्र बोस और डी ऑप्शन एनी बेसेंट। तो दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष वोमेश चंद्र बनर्जी थे। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक राष्ट्रवाद का पैगंबर किसे कहा जाता है? तो दोस्तों किसे कहा जाता है? ए ऑप्शन है महेश दास, बी ऑप्शन है अरविंद घोष, सी ऑप्शन है राजा राम मोहन राय और डी ऑप्शन है सुभाष चंद्र बोस। दोस्तों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, यानी कि आधुनिक राष्ट्रवाद का पैगंबर अरविंद घोष को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, बीरबल का वास्तविक नाम क्या था? तो दोस्तों क्या था? ए ऑप्शन है जेनिल पांडे, बी ऑप्शन है केदार मिश्र और सी ऑप्शन है महेश दास और डी ऑप्शन है मोहन दास। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, यानी कि बीरबल का वास्तविक नाम महेश दास था। अगला क्वेश्चन है, संवैधानिक संशोधन की प्रक्रिया कहाँ से ली गई है? तो दोस्तों कहाँ से ली गई है? ए ऑप्शन है जर्मनी से, बी ऑप्शन है जापान से, सी ऑप्शन है कनाडा से और डी ऑप्शन है दक्षिणी अफ्रीका से। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन, यानी कि संविधान संशोधन की प्रक्रिया जो कि दक्षिणी अफ्रीका से ली गई है। अगला क्वेश्चन है, एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम नेत्रहीन महिला कौन थी? दोस्तों कौन थी? ए ऑप्शन है एरिक बिनमेमर, बी ऑप्शन है तेजस्विनी यादव, सी ऑप्शन है संतोष यादव और डी ऑप्शन है सुजाता कुमारी। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम नेत्रहीन महिला एरिक बिनमेमर है। अगला क्वेश्चन है, भारत में पहली बार जनगणना कब हुई थी? दोस्तों कब हुई थी? ए ऑप्शन अठारह सौ अड़सठ में, बी ऑप्शन अठारह सौ सत्तर में, सी ऑप्शन अठारह सौ बहत्तर में और डी ऑप्शन अठारह सौ चौहत्तर में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, यानी कि भारत में पहली बार जनगणना जो कि अठारह सौ बहत्तर में हुई थी। और दोस्तों एक क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जाता है, यानी कि भारत में पहली बार दस वर्षों के अंतराल पर जनगणना कब से प्रारंभ हुई थी? वो प्रारंभ हुई थी अठारह सौ इक्यासी से। कब से प्रारंभ हुई थी? अठारह सौ इक्यासी से प्रारंभ हुई थी। अगला क्वेश्चन है, प्रथम फैक्ट्री अधिनियम किसके शासनकाल में पारित हुआ था? तो दोस्तों किसके शासनकाल में पारित हुआ था? ए ऑप्शन है लॉर्ड कैनिंग, बी ऑप्शन है लॉर्ड रिपन, सी ऑप्शन है लॉर्ड लिटन और डी ऑप्शन है विलियम बेंटिंक। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, यानी कि प्रथम फैक्ट्री अधिनियम जो कि लॉर्ड रिपन के शासनकाल में पारित हुआ था। तो दोस्तों अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, जिससे कि हमारे इस वीडियो का बेनिफिट आप अपने दोस्तों को भी दे सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो दोस्तों कब हुई थी? ए ऑप्शन है तेरह मई उन्नीस सौ बावन में, बी ऑप्शन है छह अगस्त उन्नीस सौ बावन में, सी ऑप्शन है नौ अगस्त उन्नीस सौ बावन में और डी ऑप्शन है बारह अगस्त उन्नीस सौ बावन में। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि राज्यसभा की पहली बैठक जो कि तेरह मई उन्नीस सौ को हुई थी। अगला क्वेश्चन है, पर्वत चोटी केटू की ऊंचाई कितनी है? तो दोस्तों कितनी है केटू की ऊंचाई? ए ऑप्शन है आठ हज़ार एक सौ बासठ मीटर, बी ऑप्शन है आठ हज़ार एक सौ सोलह मीटर, सी ऑप्शन आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर और डी ऑप्शन आठ हज़ार छः सौ सोलह मीटर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, यानी कि पर्वत चोटी केटू की ऊंचाई आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर है। अगला क्वेश्चन है, वसा को पचाने वाला एंजाइम कौन सा है? तो दोस्तों कौन सा है? ए ऑप्शन है एमाइलेज, बी ऑप्शन है ट्रिप्सिन, सी ऑप्शन है टाइलिन और डी ऑप्शन है लाइपेज। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन, यानी कि वसा को पचाने वाला एंजाइम जो कि लाइपेज एंजाइम है। अगला क्वेश्चन है, प्रत्येक ज्वार के बीच कितने समय का अंतर होता है? तो दोस्तों कितने समय का अंतर होता है? ए ऑप्शन है बारह घंटे का, बी ऑप्शन है बारह घंटे तेरह मिनट का, सी ऑप्शन है बारह घंटे और छब्बीस मिनट का और डी ऑप्शन है बारह घंटे उनचालीस मिनट का। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, यानी कि प्रत्येक ज्वार के बीच बारह घंटे और छब्बीस मिनट का अंतराल होता है। अगला क्वेश्चन है, अशोक के लेखों को सबसे पहले कब पढ़ा गया था? तो दोस्तों कब पढ़ा गया था? ए ऑप्शन है अठारह सौ सत्ताईस में, बी ऑप्शन अठारह सौ सैंतीस में, सी ऑप्शन अठारह सौ सैंतालीस में और डी ऑप्शन है उन्नीस सौ सत्ताईस में। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, यानी कि अशोक के लेखों को सबसे पहले अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में पढ़ा गया था। अगला क्वेश्चन है, हेमावती किस नदी की सहायक नदी है? तो दोस्तों किस नदी की सहायक नदी है? ए ऑप्शन है गोदावरी, बी ऑप्शन है गंगा, सी ऑप्शन है कृष्णा और डी ऑप्शन है कावेरी। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन, यानी कि हेमावती जो कि कावेरी नदी की सहायक नदी है। अगला क्वेश्चन है, चंद्रप्रभा राष्ट्रीय वन्य प्राणी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? दोस्तों किस राज्य में है? ए ऑप्शन है मध्य प्रदेश, बी ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, सी ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश और डी ऑप्शन है राजस्थान। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, यानी कि चंद्रप्रभा राष्ट्रीय वन्य जीव प्राणी अभ्यारण्य जो कि उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है जो कि गोमती नदी के किनारे स्थित है और उत्तर प्रदेश के वर्तमान में सीएम है योगी आदित्यनाथ। दोस्तों आज का अंतिम क्वेश्चन है, ज्यामिति का जनक किसे कहा जाता है? दोस्तों किसे कहा जाता है? ए ऑप्शन है यूक्लिड को, बी ऑप्शन है आर्यभट्ट को, सी ऑप्शन है अरस्तु को और डी ऑप्शन है आइंस्टीन को। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, यानी कि ज्यामिति का जनक यूक्लिड को कहा जाता है। दोस्तों ये थे आज के मोस्ट इंपोर्टेंट दिल्ली पुलिस से संबंधित जीके के क्वेश्चन है। तो दोस्तों आप हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखा करें जिससे कि इस वीडियो का ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त हो सके। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।